इस सदन में रहते हुए जो भी योगदान कर सकते हैं करने का प्रयास किया है और उन सब को राश कभी भूल नहीं सकता है मेरी तरफ से आपके इस सब उत्तम सेवाओं के लिए आप सब को बहुत-बहुत बढ़ाई हैं और भविशे के लिए आपको बहुत-बहुत अच्छों थामनाई लिए यह सदन उन वरिष्ट महनुभाव का है कि जिनके जीवन का अनुभव सदन में वैल्यू एडिशन करता है समाज जीवन के आशा अकांख्षाओं को एक निश्पक्ष भाव से तलाजू से तोल करके भविश्य की समाज व्यवस्ता में क्या पुरक होगा क्या पुरक नहीं होगा उसका लेखा जोखा करने का सामर्थ इस वरिष्ट सदन में रहता है वरिष्ट महनुभाव से रहता है और उसके कारण यहाँ पर जो बात बताई जाती है उसका अपना एक विशेश मुल्य है उसका एक वहिश महत्व है और वो महत्व ही है जो हमारी नीती निधारण में बहुत बड़ी एहम भूमिक आदा करता है हमारे बीश में आदर्णिय पराशनन जी जैसे महानुहाव जिन्होंने अपने जीवन में एक प्रोफेशनलिजम के साथ-साथ एक तपस्वी जीवन भी जिया है ऐसे लोग हमारे बीश से सदन में से हम उनको मिलाव नहीं मिलागा दो भारत जिन के लिए गर्व करता है से खिलाडी सिमान दिलीब जी और सचीन जी ये दो भी आने वाले जिन्हों में हमारे बीश में उनका अलाब हमें नहीं मिल पाएगा प्रोफेशर कुरियन सहाब को हमेशा लोग याद करेंगे उनका हस्ता हुआ चहरा हमेशा और सीखना चाहिए कि बात तो वही बता नहीं है लेकर हस्ते हुए से बता नहीं है उनकी विश्ष्ता रही और उसकी कारण संकत की घड़ी में भी सदन को ठीक से चलाने में उनकी एहम भूमिका रही है यह बत सही है कि हम में से बहुत कम लोग है जिसके पीछे दल और डल की विचार धारा का नाता न रहा हो बहुत कम लोग है जादा तरह हम वही लोग है जिनका कोई इनकोई वो बैक्राउंड है और इसलिए स्वाभाविक है कि यहां पर उन बातों को प्रतिश्टापित करने के लिए हम लोगों का प्रयास रहना बहुत स्वाभाविक भी है लेकिन ये भी अपेक्षा रहती है कि जो ग्रीन हाउस में होता है वो रेड हाउस में होना ही चाहिए जरूरी नहीं है और इसलिए तो कि वरिष्ट सदन का एक मातमा है रहता है हर एक ने अपने पनी उस भूमिका को निभाया है मैं मानता हूँ शायद आप मैंसे बहुत लोग होंगे जिन्होंने सोचा होगा कि जब आखरी सत्र होगा तो ये विशे मैं उठाऊंगा मैं इससे तयारी करके जाऊंगा कि जाते जाते एक बड़ा इतिहासिक भाशन करके जाऊं मैं ऐसे विचान रख करके देश के लिए कुछ एक महत्वपूर्ण काम के अंदर अपना योगदान दे करके जाऊं लेकिन शायद वो सहुफाज्या आप लोगों को जाते जाते नहीं मिला और उसके लिए यहांच की जिम्मेवारी नहीं है यहां से यहां तक हम सब की जिम्मेवारी है कि आपको ऐसे ही जाना पड़ रहा है अच्छा होता आप जाने से पहले कोई महत्वपूर्ण नेड़े में बहुत ही उत्तम प्रकार की भूमी का निभा करके आखिर आखिर में उत्तम चीजे छोड़ करके जाने का अवसर मिल गया होता तो आपको एक विशेश संतोष होता लेकिन शायद इस सदन का ही कारण रहा कि आप उस सोभागे से बंचित रह गए कल तो लग रहा तक शायद आज ये भी मुका छुड़ जाएगा लेकिन चेर्में स्री ने काफी मेहनत की सबको समझाने का प्रयास किया सबको साथ लेगने का प्रयास किया समान बीजै जी लगे रहे आखिर कर ये संभव हुआ कि आज सभी जाने वाले सदर्स अपनी भावना प्रगट कर पाएंगे लेकिन फिर भी किसी महतवपूर्ण नेड़े में जो योगदान जो इ जाने वाले इतिहास में बहुत बड़ी भूमिक आदा करने वाले हैं उसका निर्णे करने की प्रक्रिया से आप वंचित रह गए जो वापिस आये हैं उनको तो सोफागी मिलेगा लेकिन जो जा रहे हैं उनको शायद इस इतिहासिक महत्वपुन फैशले से वंचित रहना कि सारी चीज़े हम कर पाते हैं मैं फिर एक बार जो सभी महने आदरनियर सदस से गण जा रहे हैं उनको शुब कामनाई देता हूं मैं आपके साथ ही के नाते आपसे ये आगरे करूंगा तो आप ये मत चार मानिये इस सदन के दर्वाजे बंद होने से इस पूरे परिशर क के दर्वाजे खुले हैं प्रधानमत्र का कारेले खुला है देश के लिहित्में आपके मन में जब भी जो भी विचार आएं आप जुरूर आए मुझे अच्छा लगेगा आपको सुनने का आपको समझने का और आपके विचारों को जहां भी होंगे आप योगदान देंग मैं उसको आगे पहुंचाने का जुरूर प्रयास करूँगा मैं फिर एक बार आपको भहत बहुत धन्यवाद देता हूँ भहत बहुत शुब कामराई देता हूँ